दो स्टुजेंट्स आप सभी का जोगत है मारे इस यूडिव चैनल पर आज हम लोग मिसन मैथोमेटिक्स क्लास 8 की वक्सीट की बारे में बात करेंगे जहाँ स्क्वार रूट बाइ प्राइम फैक्टर निकालेंगे आज की देट है दस आठ दो जार तेस प्राइम फैक्टर आफ नंबर यानि किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टर अगर देखें तो आप देखोंगे 9 का प्राइम फैक्टर क्या हो जाएगा 3 गुड़े 3 दस का क्या हो जाएगा 2 गुड़े 2 गुड़े 3 और 25 का 5 गुड़े 5 हो जाएगा पर किसी हम क्या है स्क्व 244 में भी आप देखोगे तो दो गुड़े में दो गुड़े में दो गुड़े में तीन गुड़े में तीन यहां देखोगे दो का एक पेर बन रहा है दो का एक और पेर बन रहा है और तीन का फिर एक पेर बन रहा है इसी तरीके से 625 में आप देखोगे 5 गुड़े 5 ठीक है उनकी prime factor जो होगा factor square नम्मर का वह क्या होगा prime factor प 255 उड़कर पैंच में एक बार में जाएक लिए पांच जो है पांच के पाँडे में एकicano या तरी तरीके से आप देखो कि इस प्राइम फैक्टर को देखा जाए तो आप देखो गी सब्सक्रायर स्ब्सक्राइव करिंए और एक पांच यह देगा गोड़ा होगे 20 इसका correct answer आजाएगा अब देखो दूसर एक्जामपल जो इसमें कहा गया find a smallest number by which one ten thousand eight must be multiplied so the resultant is the perfect square तो सबसे पहले इसका prime factor निकालोगे इसका prime factor दो गुड़े दो गुड़े में दो ठीक है फिर दो से गुड़ा करोगे फिर गुड़े में तीन तीन दो बार गुड़ा अपस में कर लोगे और साथ तो आप देखो के सब पेर में ये दो भी पेर में ये दो भी पेर में ये भी ये पर ये साथ नहीं है जब ये साथ नहीं है तो साथ को क्या करेंगे देखो यहाँ पर लिखा है कि seven prime factor has no pair seven has no pair so the multiplied one thousand ten thousand eight by five ठीक है seven ten thousand eight को seven से multiply करेंगे और उसके बाद हमें क्या है prime factor जो होगा हमारा वो बन जाएगा पेर में देखो वो seven क्या बन गया पेर में तो में perfect square फिर मिल जाएगा तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो लाइक चैनल सस्काइब करें मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में के बाई